हरियाणा में आई दो नई भर्ती। ये भर्ती हरियाणा के पाँच जिलों में आई हैं। ये Permanent भर्तियां हैं और इनके लिए योग्यता दसवीं पास व अन्य है। इन दोनों भर्तियों की आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। अगर आप इंटरेस्ट हैं इन भर्तियों के बारे में जानने के लिए तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कसाना digital free shiksha के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमारे चैनल पर हरियाणा के सभी जिलों की ऑनलाइन व ऑफलाइन भर्तियों के बारे में व सभी विभागों की डीसी रेट भर्तियों के बारे में रेगुलर जानकारी प्रोवाइड करवाई जाती है। इसके अलावा एचएसएससी या एचपीएससी का जो भी नया नोटिस आता है उसके बारे में आपको सबसे पहले जानकारी प्रोवाइड करवाई जाती है। इसलिए सही और सटीक जानकारी सबसे पहले पाने के लिए अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा लें, जिससे हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। चलिए अब देखते हैं आज की पहली भर्ती। साथियों, ये भर्ती गुरु जम्भेश्वर यूनिवर्सिटी हिसार के अंदर आई है और ये भर्ती आई तो हिसार के अंदर है, लेकिन हरियाणा के सभी कैंडिडेट या सभी साथी इस भर्ती के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। नॉन टीचिंग स्टाफ के पदों पर यह भर्ती है, जिसमें योग्यता दसवीं तक भी है। इसके लिए आवेदन आपको ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। पाँच फरवरी यानी कल से इसके ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुके हैं और छब्बीस फरवरी इसकी लास्ट डेट है ऑनलाइन आवेदन करने की। साथियों, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है G J U S T dot A C dot in और इस भर्ती के लिए ऑनलाइन अप्लाई करने का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा देंगे। चलिए आप देखते हैं कितने प्रकार के पदों पर यह भर्ती आई है। टोटल छः प्रकार के पद हैं इसमें। पहला पद है जूनियर इंजीनियर सिविल का। इसके लिए क्वालिफिकेशन की बात करें तो three year diploma in civil engineer होना चाहिए आपके पास। और इसमें एक पोस्ट है साथियों, वो भी जर्नल की। तो जर्नल की पोस्ट में सभी कैंडिडेट बी सी ए हो या बी सी बी हो या एस सी का सभी साथी अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा पद है वो भी जूनियर इंजीनियर का है। इसके लिए भी थ्री ईयर डिप्लोमा चाहिए सिविल इंजीनियर का। और तीसरा पद है अकाउंटेंट का, इसके लिए बीकॉम डिग्री चाहिए और ये भी जर्नल में जर्नल की पोस्ट है एक ही। चौथा पद है साथियों वर्क इंस्पेक्टर का, इसके लिए क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ पास मांगी गई है। जो भी ट्वेल्थ पास कैंडिडेट है वो इसके लिए अप्लाई कर सकता है। पद इसमें भी एक ही है। पांचवा पद है बेलदार का, इसके लिए टेंथ पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है, इसमें भी एक ही पोस्ट है। छठा पद है ग्राउंड्समैन का, इसके लिए भी टेंथ पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है, इसमें जर्नल के दो पद हैं। सभी एलिजिबल साथी अप्लाई ज़रूर करें क्योंकि ये Permanent भर्ती है। इस भर्ती के अंदर आपको सोशियो इकोनॉमिक के दस नंबर भी दिए जाएंगे। अगर आप एलिजिबल हैं तो आपको वो नंबर ज़रूर मिलेंगे। बात करें इसके अप्लाई करने की फ़ीस की, तो साथियों जनरल कैंडिडेट हैं, जो मेल कैंडिडेट हैं उनके लिए पाँच सौ रुपये फ़ीस रहेगी और जनरल फीमेल कैंडिडेट के लिए ढाई सौ रुपये फ़ीस रहेगी।
बचे हुए S C, B C, E W S, E S M इन सभी कैंडिडेटों के लिए जो मेल कैंडिडेट हैं उनके लिए एक सौ पच्चीस रुपये फीस रहेगी और फीमेल कैंडिडेटों के लिए 125 का 50 परसेंट होगा, वो फीस रहेगी। ऑनलाइन आवेदन करने की लास्ट डेट आपने देख ली, 26 फरवरी 2021 है। इसमें एज लिमिट की बात करें तो 18 से 50 वर्ष के कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये सेल्फ डिक्लेरेशन का परफॉर्मा है, जो नॉन जॉब वाले या जो भी 10 नंबर आपके अगर बनते हैं तो ये परफॉर्मा आपको भर के और अपलोड करना होगा। ये परफॉर्मे की पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है digital free shiksha और उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और इस भर्ती के लिए सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो इसके लिए एग्जाम होगा या मेरिट बेस्ड भर्ती होगी, इसका तय आवेदन के आधार पर किया जाएगा। कितने आवेदन आते हैं उसी आधार पर यह निर्णय लिया जाएगा कि इसका एग्जाम लिया जाए या फिर मेरिट बेस्ड भर्ती की जाए। चलिए अब जो नेक्स्ट चार जिलों के अंदर भर्ती आई है वो देख लेते हैं। सेना में खुली भर्ती के लिए रजिस्ट्रेशन शुरू। ये खुली भर्ती हरियाणा के रेवाड़ी, महेंद्रगढ़, भिवानी और चरखी दादरी जिलों के लिए आई है। इस भर्ती के लिए इन चार जिलों के युवा ही रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। साथियों, इस भर्ती के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये भर्ती हरियाणा में न होकर हिमाचल प्रदेश के जो इंदिरा गांधी स्पोर्ट्स स्टेडियम है वहाँ पर की जाएगी। चलिए अब डिटेल देख लेते हैं। बुधवार को एआरओ चरखी दादरी ने बताया कि सेना में सिपाही फार्मा की खुली भर्ती 18 मार्च से 25 मार्च तक इंदिरा गांधी स्पोर्ट्स स्टेडियम ऊना हिमाचल प्रदेश में आयोजित होने वाली है। इस भर्ती के लिए रेवाड़ी, महेंद्रगढ़, भिवानी और चरखी दादरी जिलों के उम्मीदवारों के रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुके हैं। साथियों, इससे पहले भी हमने एक आर्मी की भर्ती के लिए वीडियो बनाया है। वो भर्ती हिसार, सिरसा, जींद और फतेहाबाद जिले में आई है। अभी तीन चार दिन पहले ही वो वीडियो बनाया है। आप चाहो तो जाकर चैनल के ऊपर देख सकते हैं। ये ऊपर आई बटन पर भी इसका लिंक दिखाया जा रहा है, वहाँ से जाकर भी आप ये वीडियो देख सकते हैं। उन्होंने बताया कि रजिस्ट्रेशन का कार्य 2 मार्च 2021 तक किया जा सकता है, यानी रजिस्ट्रेशन करवाने की लास्ट डेट 2 मार्च है। एआरओ चरखी दादरी ने बताया कि उम्मीदवार को एडमिट कार्ड उसकी ईमेल आईडी पर जारी किया जाएगा। रैली में प्रवेश से पूर्व सभी उम्मीदवार अपने दांत, कान की सफाई, बाल कटवाकर और शरीर को साफ सुथरा करके आएँ, जिससे पहचान एवं डॉक्टरी जांच में असुविधा न हो। भर्ती प्रक्रिया में भाग लेने से पहले सभी उम्मीदवार को कोरोना जांच करवाना तथा कोरोना वायरस मुक्त प्रमाण पत्र लाना आवश्यक है। और अगर इस भर्ती से रिलेटेड आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।